So hi guys and welcome back to Muskaan's Gyaan Mantra. और आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ हिस्ट्री का chapter 1 The French Revolution, जिसके लिए मुझे बहुत रिक्वेस्ट किया गया है। तो मैं लेके आई हूँ इस चैप्टर को एनिमेशन में, जिसके अंदर हम सारे के सारे डाउट्स और हमारी सारी क्वेरीज को करेंगे ख़त्म। ये इंट्रोडक्टरी वीडियो है, इसके अंदर हम बेसिकली जो चैप्टर है उसका एक आउटलुक ले लेंगे, हम समझ लेंगे कि चैप्टर में एक्चुअली ऐसा क्या है जो हमारे लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है, और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी मैं इस चैप्टर में करूँगी ख़त्म, जो इस टॉपिक से बनता है। तो फोर्टीन्थ जुलाई 1789 को फ्रांस के लोगों ने फ्रांस के किंग यानी कि लुइस 16 जो किंग था, जिसकी फ़ोटो आपकी स्क्रीन पर है, उसके अगेंस्ट बगावत कर दी, यानी कि लड़ाई शुरू कर दी, एक रिवोल्ट कर दिया, क्योंकि वो लोग किंग के रूल्स से खुश नहीं थे। अब ऑब्वियस सी बात है, हम भी गवर्नमेंट से खुश नहीं होते तो हम भी रिवोल्ट करते, तो वहाँ के लोगों ने भी कर दिया। पर हुआ क्या था, मतलब क्वेश्चन ये आता है कि ऐसा हुआ क्या जिसकी वजह से उन्हें रिवोल्ट करना पड़ गया, यानी कि पूरी जोर शोर से, मतलब जैसे इंडिया वालों ने किया था ब्रिटिश वालों को भगाने के लिए, बिल्कुल वैसा रिवोल्ट करना पड़ गया। ऐसा हुआ क्या? तो हुआ ये था कि लोगों के मन में ऑलरेडी किंग के लिए बहुत गुस्सा था, यानी कि लॉन्ग टर्म चीज़ चली आ रही थी, बहुत ज़्यादा गुस्सा था। और गुस्सा इसलिए भी बढ़ गया क्योंकि किंग ने अपने कमांडर्स को बोला कि जाओ सिटी में मूव करो, और रूमर्स यानी कि अफवाहें फैलने लग गई कि जो किंग है वो कमांडर्स को ऑर्डर कर देगा कि लोगों पर ओपन फायर करो, ओपन फायर करो यानी कि अंधाधुंध गोली चला दो। तो लोगों ने क्या किया, लोग टाउन हॉल में आ गए, जुटने लग गए। 7000 मेन और वुमेन, कुछ 7000 मेन और वुमेन थे, वो टाउन हॉल में आए, वहाँ पे जमा हो गए, और फिर उन लोगों ने जो गवर्नमेंट ऑफिसेज थे, जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स थी, वहाँ गए और वहाँ से सारे के सारे हथियार, जितने भी औजार वगैरह उनको मिले, उन्होंने ले लिए। फिर वो लोग गए बैस्टिल। बैस्टिल एक प्रिजन है, जैसे अंडमान एंड निकोबार में जेल है, बिल्कुल वैसी बैस्टिल एक प्रिजन है जिसकी फ़ोटो आपकी स्क्रीन पर है। तो बैस्टिल एक प्रिजन थी जो किंग की डिस्पोटिक पावर थी, यानी कि जब भी किंग को किसी बंदे पे गुस्सा आता था, जिस बंदे से वो खुश नहीं होता था, उस बंदे को जो किंग था वो बेसिकली जेल में भेज देता था, वो भी बैस्टिल, बैस्टिल यानी कि बड़ी खतरनाक सी प्रिजन होगी, वहाँ पे भेज दिया करता था। तो वो किंग की डिस्पोटिक पावर थी और जिसको लेकर लोगों में और भी ज़्यादा गुस्सा था। तो लोग क्या करा उन्होंने, वो बैस्टिल प्रिजन में गए, वहाँ से उन्होंने उसको आग लगा दी, आग लगा दी, पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया। उसके चक्कर में सात नहीं सॉरी, उसके चक्कर में बहुत सारे ऑफिसर्स मारे गए। वहाँ का जो मेन कमांडर था, जो हेड था, वो भी मारा गया। मतलब इतनी ज़्यादा आग फैला दी कि कमांडर, ऑफिसर्स सारे के सारे मर गए। और इसी के साथ साथ उन्होंने वहाँ से सात प्रिजनर्स को भी रिलीज़ कर लिया। सिर्फ सात को ही किया, बट उनके लिए शायद ही बहुत बड़ी पावर होगी। ऑलरेडी सात हज़ार मैन और वुमेन तो जुटे ही हुए थे, उन्होंने सात प्रिजनर्स को भी रिलीज़ कर दिया। और साथ साथ वहाँ से जितने भी उनको हथियार मिले, गन्स, वेपन्स, जो भी उन्हें मिला, उन्होंने सब कुछ ले लिया, यानी कि सब कुछ उठा लिया। उन्होंने सारे वेपन्स ले लिए ताकि वो किंग के अगेंस्ट अच्छे से रिवोल्ट कर सके। अब पेरिस, पेरिस जो फ्रांस की कैपिटल है, जो हम सबका जहाँ जाने के लिए हमारा दिल धड़कता है, you know we want to see the Eiffel Tower, तो वहाँ के लोगों में तो गुस्सा और ही ज़्यादा बढ़ चुका था, मतलब हदें पार हो चुकी थी, क्योंकि वहाँ के लोग स्टार्व कर रहे थे, भुखमरी फैल रखी थी, लोगों के पास खाने को नहीं था। रीज़न क्या था? ब्रेड, जो वहाँ का मेन मील होता है ब्रेड, वो वहाँ पे बहुत महंगा हो चुका था, यानी कि लोग अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, इतना महंगा हो चुका था ब्रेड। और वहाँ के जो गरीब लोग थे वो तो मतलब भूखे ही सोना, मतलब दो टाइम का खाना भी अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, इतने बुरे हालात हो चुके थे, जिसकी वजह से लोग रिवोल्ट करने पे मजबूर हो गए, लोग अपने हक के लिए लड़ने के लिए मजबूर हो गए। पर देखो, एक सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि इंडिया वालों ने भी ब्रिटेन के अगेंस्ट तब रिवोल्ट किया जब लॉन्ग टर्म एक्सप्लॉयटेशन हो चुकी थी, जब लोग मतलब अति हो जाती है ना जिस चीज़ की, हदें पार, जैसे पानी सर से ऊपर जाने वाले हालात हो गए थे, तब इंडिया वालों ने रिवोल्ट किया ब्रिटेन के। तो मतलब किंग के अगेंस्ट रिवोल्ट करने के लिए और भी ज़्यादा गट्स चाहिए, तो लोगों के अंदर इतनी गट्स लाने के लिए लॉन्ग टर्म एक्सप्लॉयटेशन का इफेक्ट होता है। तो ऐसा क्या फ्रांस के लोगों ने, अ, के साथ हुआ, किंग ने फ्रांस के लोगों के साथ ऐसा क्या एक्सप्लॉयटेशन करवाया जिसकी वजह से ये सब हुआ, ये हम इस फ्रेंच रेवोल्यूशन के चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हमारे पास एक क्वेश्चन आता है कि क्या इवेंट्स हुए थे 14 जुलाई 1789 को इस पूरे टॉपिक से। तो मैंने बताया 7000 men and women came, Paris के हालात इसमें आ गए, कमांडर मार दिया गया, रूमर्स फैल गए थे, किंग को ओपन फायर करने का ऑर्डर दिया है किंग ने। तो ये सारे जो चीज़ें आती हैं वो इस टॉपिक के अंदर आती हैं और ये सारे पॉइंट्स आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहे हैं। ये फाइव मार्क का क्वेश्चन बनता है तो इसे अच्छे से याद कर लेना। पॉइंट्स आपकी स्क्रीन पे अभी भी डिस्प्ले हो रहे हैं। तो सारे इसमें कुछ पाँच से छः पॉइंट्स हैं और सारे के सारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइज थैंक्स फॉर वॉचिंग, आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हो और जो व्यूअर्स नए हैं मेरे चैनल पे, अगर आप लोगों को Subscribe सब मतलब पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 जाओ Subscribe कर दो, इस बच्ची पे दया खाओ और Subscribe कर दो। और प्लीज़ अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो Like करना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना अपने फ्रेंड्स के साथ। जल्दी मिलेंगे इस टॉपिक के नेक्स्ट पार्ट के साथ, वो भी सेम एनिमेशन सेम एनिमेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे ट्यून्ड।